दोस्तों, कभी-कभी हमारा भी मन करता है कि हम राजाओं जैसे जीवन को जिएं। हमारे भी क्या ठाट बाट होते अगर हम राजा होते। अगर हम कहीं की रानी होते तो एक इशारा करते और हमारे सामने हजारों नौकर चाकर खड़े हो जाते। हम जो मांग करते हमारी वो पूरी हो जाती। क्या राजसी ठाट बाट होता, क्या रहन सहन होता। पर दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि राजा रानियों का जीवन इतना ही था? केवल राजसी ठाट बाट, खान पान, सुख सुविधा, इन्हीं सब के बीच बीत जाता था राजा रानियों का जीवन। नहीं दोस्तों, आज मैं उन्हीं राजसी ठाट बाट से एक ऐसे प्रश्न को उठाकर आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ, एक ऐसे fact को उठाकर आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ जिसे देखकर, जिसे सुनकर आपको लगेगा कि हमारा जीवन ज़्यादा आसान है। तो, तो सबसे पहले स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel SHRI HANUMANT SADHNA RAHASYA पर। और आज है बृहस्पतिवार यानी थर्सडे, और थर्सडे के दिन आज मैं आपके लिए कुछ नया, कुछ इंटरेस्टिंग, कुछ दिल को हिला देने वाले तथ्य आपके लिए लेकर आती हूँ। कभी कहानियाँ, कभी facts और कभी रोचक अनुभव। तो आज मैं बात करने जा रही हूँ दोस्तों कोप भवन के विषय में। आपने रामायण देखी होगी तो कैकेयी माता जब रूठ कर चली जाती हैं कोप भवन में और दशरथ जी उन्हें मनाने जाते हैं, तभी वो दो वरदान मांगती हैं। जितना आसान आपको दिख रहा है कोप भवन में जाना या वहाँ से लौट कर आना, क्या इतना आसान था रानियों का कोप भवन में जाना, वहाँ रहना और वहाँ से वापस आना? आज मैं आपको कुछ ऐसे तथ्य बताने जा रही हूँ कोप भवन से जुड़े हुए कि जिन्हें सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, कोप भवन राजमहल का ऐसा हिस्सा होता था जिसे यानी कि सामाजिकता से थोड़ा दूर बनाया जाता था, जहाँ पर सारे लोगों का आना जाना निषिद्ध होता था। सोचिए, एक रानी जो पूरा जीवन ठाट बाट से जी रही है, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं, उसके एक इशारे पे दस नौकर आकर उसके सामने खड़े हैं और कोप, कोप भवन में वो चली जाए तो उसकी क्या दुर्दशा होगी। क्या कोप भवन में भी दासियों की सुविधा होती थी? नहीं दोस्तों, कोप भवन एक ऐसा कमरा होता था जिसे अंधेरे में बनाया जाता था, यानी कि वहाँ पर प्रकाश की उतनी अच्छी व्यवस्था नहीं होती थी। वेंटिलेशन की व्यवस्था होती थी लेकिन उतनी अच्छी व्यवस्था वहाँ पर वेंटिलेशन की भी नहीं होती थी। कोप भवन का शाब्दिक अर्थ अगर देखें कि गुस्सा प्रकट करना, रोष प्रकट करना। अगर आप गुस्सा हैं तो आपको प्रकट करने के लिए वहीं जाना पड़ता था। हम तो कहीं भी गुस्सा होकर लेट जाते हैं, हम तो अपने बेडरूम में ही पड़े रहते हैं बेड के ऊपर, और हमारे पति या माता पिता आकर हमको वहाँ मना लेते हैं और, और हम मान भी जाते हैं। उन्हें सामने दिखता तो है कि हम गुस्सा हैं, लेकिन कोप भवन में हर किसी का जाना निषिद्ध था, यानी कि राजा ही केवल कोप भवन में जा सकते थे, दासियां भी कोप भवन में नहीं जा सकती थीं और खाने पीने के लिए भी कोप भवन में आपको वो उनको वो सुविधा नहीं मिलती थी। अगर आप नाराज़ हैं तो आपको खाना भी त्यागना होगा। रानियां कोप भवन में जाने से पहले दोस्तों अपने सारे श्रृंगार को त्याग करती थीं। वस्त्र जो रंगीन पहनते थे उन्हें त्याग कर देते थे, बालों को खोल देती थीं, बिल्कुल मलिन रूप धारण करती थी और फिर कोप भवन में प्रविष्ट करती थी। कोप भवन में खाने पीने की सुविधा नहीं होती थी। कोप भवन में आराम के लिए कोई भी आपको सुख सुविधा नहीं मिलती थी। कोप भवन इस तरीके से बनाया जाता था कि बाहर के लोग वहाँ पर आ जा ना सके और अगर राजा कोप भवन में जाकर रानी को नहीं मनाए तो रानी वहीं प्राण त्याग देगी, लेकिन अपने आप कोप भवन से बाहर भी नहीं आ सकती थी। रानी की ये मर्यादा होती थी कि अगर वो अपने आप कोप भवन में गई है तो उसको कोई मनाने जाएगा। ऐसा नहीं था कि आप गुस्सा होकर अंदर गए और कुछ देर आपको कोई मनाने नहीं आया तो आप झट से बाहर निकलकर आ गए। हमें हमें तो इस चीज़ की छूट है कि अगर हम गुस्सा होकर गए बेड पर अपने और कुछ देर अगर कोई मनाने नहीं आया तो हम बाहर भी आकर कुछ खा भी सकते हैं। लेकिन रानियों के ऊपर तो इतना अनुशासन था कि अगर वो कोप भवन में गई हैं तो उन्हें वहाँ पर ही रहना पड़ेगा जब तक कोई मनाने के लिए उन्हें नहीं जाएगा, वो वहीं पर ही रहेंगी। कोप भवन ऐसा भवन होता था जो महलों के निकट ही बनाया जाता था, जिसमें रह रहे व्यक्ति को एकांतवास और शोक की स्थिति अनुभव हो। इस तरीके से समझ लीजिए कि जैसे काल कोठरी नहीं होती है, काल कोठरी की तरह ही इसे बनाया जाता था, कोई आरामदायक सुविधा नहीं होती थी। जैसे मैंने बताया कि शाही वस्त्र और आभूषण रानी को त्यागने पड़ते थे। कोप भवन में प्रवेश करने से पहले रानी अपने सारे शाही वस्त्र उतार देती थी, साधारण और मलिन वस्त्र धारण करती थी, सौंदर्य का त्याग करना पड़ता था। कोप भवन में रहते हुए ना तो रानी खाना खा सकती थी और ना ही किसी प्रकार का राजसी सुख भोग सकती थी। ये एक प्रकार की आत्मपीड़ा और शोक की स्थिति होती थी जिसमें रानी खुद को कमरे में बंद कर देती थी। जैसा मैंने बताया कि कोप भवन में केवल राजा जा सकते थे और वो ही रानी को कोप भवन से बाहर निकाल सकते थे, अन्यथा रानी वहीं प्राण त्याग देती थी। दोस्तों, कोप भवन का आखिर उद्देश्य क्या था? कोप भवन का उद्देश्य शाही परिवार के असंतुष्ट सदस्य को एक कड़ी शासनात्मक स्थिति में डालना था, जिससे उनकी नाराजगी और गुस्से को प्रकट करने के लिए इस तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़े, ताकि वो बार बार नाराज़ ना हो। ज़रा ज़रा सी बातों पर नाराज़ होकर जैसे हम आजकल बैठ जाते हैं, तब रानियाँ ज़रा ज़रा सी बातों पे नाराज़ भी नहीं होती थी, क्योंकि अगर नाराज़ होंगी तो उन्हें कोप भवन में जाना पड़ेगा और कोप भवन में जाएँगे तो उन्हें जाने क्या क्या सहना पड़ेगा। इसलिए छोटी छोटी बातों पर नाराज़ होना, गुस्सा होना उस समय चलता ही नहीं था। और जीवन जो था वो बहुत कड़ा था। राजा रानियों का जीवन बहुत कड़ा और अनुशासन से परिपूर्ण था, हम जैसा नहीं था। तो मुझे लगता है कि हमारा जीवन ज़्यादा नॉर्मल है। जब गुस्सा हुए तब हुए, जब मान गए तो मान गए, कोई मनाने आया आया, नहीं आया तो हमने अपने आप ही को खुद से मना लिया। तो हम भी किसी राजा से कम नहीं है दोस्तों, इसलिए अपने आप को किसी से कम मत समझिए। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग facts के बारे में जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और वीडियो पसंद आया हो तो आगे शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और ऐसी ही अच्छे वीडियो देखने के लिए, इंटरेस्टिंग जानकारी पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद दोस्तों।